बच्चों, अब तक आप लोगों ने त्रिकोणमितीय कोणों के मापन की अलग-अलग पद्धतियों को जान लिया है। अब हम आगे इसका एक और सामान्य परिचय देखेंगे। साथ ही साथ पिछली कक्षाओं में आपने जो अलग-अलग सर्वसमिकाएं देखी थी उन सब का भी हम एक बार क्विक रिवीजन करते हुए प्रूफ देखेंगे। तो चलिए हम आगे देखते हैं। त्रिभुज में जब कोण अलग-अलग जगह में रखते हैं तो साइन, कॉस, टेन इनका अनुपात किस तरीके से बदल जाता है। मान लेते हैं ये ए है, ये बी है और ये सी है, ये तीनों त्रिभुज के शीर्ष हैं। यहाँ पर जो कोण बन रहा है ये समकोण है। पहले हम थीटा का प्लेसमेंट यहाँ पर कर रहे हैं, थीटा को हम यहाँ पर रख रहे हैं। तो देखिए ये जो थीटा है वो इस आधार रेखा पर बना हुआ है, इसलिए यहाँ पर जो आधार है ये ए बी है। थीटा के सम्मुख जो भुजा है, ये वाली भुजा बी सी, यह इसके लिए लंब होगा। तो हम लिखते हैं लंब बी सी है। और इसके बाद जो भुजा बच गई, यह सबसे बड़ी भुजा हमें दिखाई दे रही है ए सी, तो ये कर्ण होगा। अब हम जो त्रिकोणमितीय निष्पत्तियां होती है, जैसे कि साइन थीटा है तो हम साइन थीटा निकालेंगे, कॉस थीटा, टेन थीटा निकालेंगे। तो आपने पिछले कक्षा में पढ़ा ही है, इसे आप याद करने के लिए भी उपयोग में ला सकते हैं। साइन थीटा लंब बटे कर्ण, कॉस थीटा आधार बटे कर्ण और टेन थीटा लंब बटे आधार। तो देखिए साइन थीटा लंब बटे कर्ण, और लंब क्या है, बी सी लंब है, और कर्ण क्या है, ए सी। कॉस थीटा आधार बटे कर्ण, आधार है ए बी और कर्ण है ए सी। टेन थीटा लंब बटे आधार, लंब है बी सी और आधार है ए बी। तो आपने ये पढ़ा हुआ है कि टेन थीटा बराबर साइन थीटा बटे कॉस थीटा या फिर cos sine theta upon cos theta equal to tan theta. तो देखिए यदि आप ये पहला और दूसरे का अनुपात लेंगे, एक बटे दो करेंगे तो आपको यही मिल जाएगा। ये ए सी और ए सी दोनों के हर में है, ये कैंसिल हो जाएगा, तो हमें मिलेगा B C upon A B, जो कि हमें यहाँ पर दिखाई दे रहा है।
अब आपको यह भी पता है कि साइन थीटा बराबर एक बटे कोसेक थीटा, या फिर आप लिख सकते हैं cosec theta equal to one upon sine theta. तो यहाँ पर हम कहेंगे कि जो कोसेक थीटा है वो साइन का व्युत्क्रम है। तो इसी तरीके से हम कोसेक थीटा निकाल सकते हैं। तो कोसेक थीटा क्या मिल जाएगा? कर्ण बटे लंब, और कर्ण क्या है? ए सी, और लंब क्या है? B C. Sec theta, ये cos, cos theta equal to हम लिख सकते हैं वन बाई सेक थीटा, या फिर सेक थीटा बराबर होता है वन बाई कॉस थीटा। तो कॉस थीटा का व्युत्क्रम क्या हो जाएगा? कर्ण बटे आधार, और कर्ण यहाँ पर है ए सी और आधार है ए बी। इसी तरीके से कॉट थीटा टेन थीटा का व्युत्क्रम होता है, ये हमें मिलेगा आधार बटे लंब, और आधार यहाँ पर है ए बी और लंब जो है वो बी सी है। तो अभी के स्थिति में हमने ये देखा कि थीटा जो है वो यहाँ पर था, कोण ए जो बन रहा था, या बी हम लिख सकते हैं कोण बी ए सी बराबर थीटा। तो इसके लिए हमें sine theta, cos theta, tan theta मिला था, कोसेक थीटा, सेक थीटा और कॉट थीटा मिला था। अब हम आगे की स्थिति में देखेंगे, जब थीटा को हम यहाँ पर प्लेस कर देते हैं तब ये कोण किस तरीके से परिवर्तित हो जाते हैं। ये ए है, ये बी और ये सी, और थीटा को यहाँ पर कोण को हम सपोज फाई ले लेते हैं, थीटा का हमने इस्तेमाल कर लिया इसलिए हम यहाँ पर फाई ले रहे हैं। अब देखिए ये जो फाई है वो इस आधार रेखा पर बनी हुई है, यही रेखा थी जो कि आगे चल करके प्रारंभिक स्थिति इसकी ये रही होगी और अंतिम स्थिति यहाँ तक ये पहुँच गया है। मतलब सी बी देखा जाए तो सी स्थिर रहा होगा और बी जो मूवमेंट करते हुए यहाँ तक पहुँच गया होगा। तो इस तरीके से यहाँ पर जो विचलन उत्पन्न हो रहा है या जो कोण बन रहा है ये फाई है। तो इस फाई के लिए जो हमें आधार मिलने वाला है ये आधार बी सी इसके लिए आधार होगा। इस फाई के सम्मुख जो भुजा दिखाई दे रही है, सामने जो भुजा दिखाई दे रही है ए बी, ये इस फाई के लिए लंब होगा। और अगली जो भुजा बच गई कर्ण, ए सी जो होगा इसके लिए कर्ण होगा। तो हमें आधार, लंब और कर्ण ये मिल गया है। अब हम एक एक करके sine theta, cos theta, tan theta, cosec theta, sec theta और कॉट थीटा का मान ज्ञात कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर एंगल है फाई, तो हम लिखेंगे साइन फाई इक्वल टू, ये होता है लंब बटे कर्ण, और लंब क्या है ए बी और कर्ण है ए सी। इसी तरीके से यदि हम कॉस फाई ले लें, कॉस फाई क्या होता है आधार बटे कर्ण, और आधार क्या है यहाँ पर? BC और कर्ण है AC। इसी तरीके से टेन फाई अगर हम ले, ये होता है लंब बटे आधार, और लंब क्या है? AB, आधार क्या है? BC। अब यहाँ से हम लिख सकते हैं कोसेक थीटा, यहाँ पर कोसेक फाई है, कोसेक फाई साइन का व्युत्क्रम होगा तो हम लिखेंगे A C upon A B. Sec theta या सेक फाई यहाँ पर है तो सेक फाई कॉस फाई का व्युत्क्रम है तो हम लिखेंगे A C upon B C, और कॉट फाई टेन फाई का व्युत्क्रम है तो यहाँ से हम लिखेंगे B C upon A B. तो देखिए थीटा अलग-अलग जगह स्थित होने से जो अनुपात है वो भी बदल जाते हैं। जैसे कि यहाँ पर साइन फाई ए बी बटे ए सी मिल रहा है, ये देखिए, और यहाँ पर बी सी बटे ए सी मिल रहा है। तो जैसे ही थीटा को हम अलग जगह स्थापित कर देते हैं वैसे ही उसके लिए आधार और लंब बदल जाते हैं, कर्ण वही रहता है। अब हम देखेंगे त्रिकोणमितीय सर्वसमिकाएं। बीजगणित में आपने कुछ सूत्र देखे हैं, जैसे कि a plus B का whole square equal to A square plus B square plus two A B, या फिर a minus B का whole square equal to A square minus two A B plus B square. तो इसी तरीके से त्रिकोणमितीय में भी कुछ सर्वसमिकाएं होती है। तो इस तरीके से हम यह कह सकते हैं कि जब कोई समीकरण उसमें आने वाली अज्ञात राशि या अज्ञात राशियों के सभी मानों के लिए सत्य होता है तो उसे सर्वसमिका कहते हैं। ये है sine square x plus cos square x equal to one for all x belongs to R. तो ये दो चिन्ह हैं जिसका कि इस्तेमाल आप समुच्चय सिद्धांत में कर चुके हैं। बिलोंग्स टू अवयव है और आर जो है वास्तविक संख्याओं के समुच्चय को प्रदर्शित करता है। तो यहाँ पर x के स्थान पर कोई भी वास्तविक संख्या हो सकती है, उसके लिए हमें sine square x plus cos square x equal to one मिलेगा। यह पहली सर्वसमिका है। दूसरी सर्वसमिका कुछ इस प्रकार है, one plus tan square x equal to sec square x for all x belongs to R minus two n minus one into pi by two such that n belongs to Z। देखिए z जो है वो पूर्णांक संख्याओं का समुच्चय है और r वास्तविक संख्याओं का समुच्चय है। यहाँ पर आपको दिया गया है r minus two n minus one into pi by two where n belongs to Z।
यदि n equal to आप वन रखेंगे तो आपको मिल जाएगा r minus, यहाँ पर वन रखेंगे तो मिल जाएगा two into one two, two minus one one मिलेगा और पाई बाई टू का गुणा। तो इस तरीके से यदि r में आप पाई बाई टू को घटा देंगे तो ये पाई बाई टू एक ऐसा मान है जिसके लिए यह सर्वसमीका जो है वो परिभाषित नहीं है। ऐसा क्यों? क्योंकि आपने जो टेबल देखा होगा वहाँ पर टेन नाइन्टी ये इन्फिनिटी होता है और सेक 90 ये भी इन्फिनिटी होता है। तो ये जो पाई बाई टू है, जैसे जैसे आप एन का मान बढ़ाते जाएंगे पाई बाई टू का आपको इंटीजर मल्टीपल्स मिलते जाएंगे। तो उन सारे जगहों पर ये जो टेन नाइन्टी या यहाँ पर जो टेन फंक्शन है टेन एक्स और सेक एक्स है वो परिभाषित नहीं होगा। तो इन बिंदुओं को छोड़कर वास्तविक संख्या के समुच्चय में जितने सारे बिंदु होंगे उन सभी अवयवों या बिंदुओं के लिए यह सर्वसमीका सत्य है। वो है one plus tan square x equal to sec square x. अब इसमें तीसरी सर्वसमीका है one plus cot square x equal to cosec square x for all x belongs to R minus n pi such that n belongs to Z. चलिए अब इसे समझने की कोशिश करते हैं। N pi such that n belongs to Z, Z पूर्णांक संख्याओं का समुच्चय है, मतलब एक दो तीन चार ऐसे पूर्णांक संख्या जब हम इसमें रखेंगे तो यदि हम इस पे r minus n pi such that n belongs to Z ऐसा दिया गया, यदि n equal to हम वन रखेंगे तो पहला जो मान हमें मिल रहा है r minus पाई, दूसरा मान मिलेगा टू पाई, तीसरा मान मिलेगा थ्री पाई। तो r जो वास्तविक संख्याओं का समुच्चय है उसमें इन सारे मानों को हटा देंगे या डिलीट कर देंगे तो वो सारे अवयव जो बचेंगे उसके लिए यह जो सर्वसमीका है यह परिभाषित है। ऐसा क्यों है? क्योंकि यहाँ पर देखिए कॉट और कोसेक का इस्तेमाल हो रहा है और आपने देखा है कि कॉट ज़ीरो जो होता है ये इन्फिनिटी होता है, कॉट 180 जो होता है ये भी इन्फिनिटी होता है, कोसेक ज़ीरो डिग्री ये भी इन्फिनिटी होता है और कोसेक 180 डिग्री ये भी इन्फिनिटी होता है। Z पूर्णांक संख्याओं का समुच्चय है, Z में माइनस वन माइनस टू इस तरीके से आपको इनफाइनाइट एलिमेंट मिलेंगे, ज़ीरो भी इसमें शामिल होगा, वन टू थ्री भी शामिल होगा। तो इस तरीके से जब आप एक बार n equal to one रखेंगे तो आपको मिल जाएगा पाई, टू रखेंगे तो आपको मिल जाएगा टू पाई, थ्री रखेंगे तो मिल जाएगा थ्री पाई। लेकिन यदि n equal to आप ज़ीरो पुट करेंगे तो यहाँ पर आपको ज़ीरो इंटू पाई ज़ीरो भी मिल जाएगा। तो इस तरीके से r minus zero तो जो जीरो डिग्री है उसके लिए भी कॉट और कोसेक परिभाषित नहीं है। तो वास्तविक संख्याओं के समुच्चय में n pi such that n belongs to Z वाले जो मान है इसको हम हटा दें तो वे सारे जो तो वे सारे जो अवयव बचेंगे या अंक बचेंगे उनके लिए one plus cot square x equal to cosec square जो होगा वह सत्य होगा। तो आगे हम इसका सत्यापन देखेंगे। तो सर्वसमिका है sine square x plus cos square x equal to one for all x belongs to R. दूसरा है one plus tan square x equal to sec square x for all x belongs to R minus two n minus one into pi by two such that n belongs to Z. और तीसरा है one plus cot square x equal to cosec square x for all x belongs to R minus n pi such that n belongs to Z. तो इस सर्वसमिका को सिद्ध करने के लिए हम एक इकाई वृत्त की रचना करते हैं। तो मान लेते हैं कि ये एक अक्ष है और ये दूसरा अक्ष है, ये x, x dash, ये y और ये y dash. यहाँ पर एक वृत्त की हम रचना कर रहे हैं, यह इकाई वृत्त है। मान लेते हैं कि x अक्ष पर यह बिंदु है एक, तो चूंकि यह इकाई वृत्त है इसलिए इस अक्ष पर इस बिंदु का जो निर्देशांक होगा ये एक शून्य होगा। मान लेते हैं कि ये बिंदु वृत्त y अक्ष को b बिंदु पर प्रतिच्छेद कर रही है तो इसका निर्देशांक ज़ीरो वन हमें मिल जाएगा। वृत्त x अक्ष को x dash पर बिंदु C पर प्रतिच्छेद कर रही है तो इसका जो निर्देशांक होगा ये माइनस वन ज़ीरो होगा। और ये वृत्त y dash अक्ष को बिंदु D पर प्रतिच्छेद कर रही है, इसका निर्देशांक हमें ज़ीरो माइनस वन मिलेगा। अब माना वृत्त पर एक बिंदु P A B इस प्रकार है कि P से A तक की जो चाप की लंबाई है ये x है और यहां पर बनने वाला कोण AOP यह भी x के बराबर है। तो हम लिखते हैं माना अभीष्ट वृत्त इकाई वृत्त है, अतः बिंदु A जो होगा ये one zero, B zero one, C minus one zero, D zero minus one होगा। बिंदु P A B इस प्रकार लिया कि चाप AP की जो लंबाई है यह x है और कोण AOP यह भी x radian का कोण है। आगे हम लिखेंगे त्रिकोणमितीय फलन की परिभाषा से।
साइन थीटा कॉस थीटा ये हम या फिर साइन एक्स कॉस एक्स हम निकाल सकते हैं। साइन एक्स लंब बटे कर्ण, यदि P से इस रेखा पर हम लंब खींचें और मान लेते हैं कि इस बिंदु का निर्देशांक M है, ये बिंदु ए बी है, इसका मतलब है कि यहाँ से लेकर O से लेकर M तक की बीच की दूरी A होगी और P से M तक की बीच की दूरी B इकाई होगी, तभी यह बिंदु पी ए बी होगा। तो इस चित्र में देखिए, यहाँ पर यदि हम साइन एक्स लें तो लंब बटे कर्ण, x के लिए लंब जो होगा वो पी एम होगा और कर्ण जो होगा वो ओ पी होगा, और चूंकि यह इकाई वृत्त है अतः ओ पी ये एक इकाई होगा और पी एम, पी एम जो होगा यह बी होगा, तो बी अपॉन वन। इसी तरीके से कॉस एक्स आधार बटे कर्ण, एक्स के लिए आधार क्या है ओ एम और कर्ण है ओ पी, ओ पी एक इकाई है और ओ एम जो है ये ए दूरी पर स्थित है, या फिर ओ से एम की जो लंबाई है वो ए है। तो यहाँ से हम लिख सकते हैं, मान लेते हैं कि ये पहला समीकरण है और ये दूसरा समीकरण है। पहले से हम लिख सकते हैं b equal to sine x और दूसरे से लिख सकते हैं a equal to cos x। अब O से P की बीच की दूरी एक इकाई है, मूल बिंदु का निर्देशांक 0 0 होगा और P जो है ये ए बी दिया गया है। तो बिंदु O से P की दूरी चूंकि यह इकाई वृत्त है अतः यह एक इकाई होगी। दो बिंदुओं के बीच की दूरी का सूत्र हम लगाते हैं a minus zero का square plus b minus zero का स्क्वायर इक्वल टू वन। तो आपने पिछले कक्षा में पढ़ा हुआ है कि यदि P एक बिंदु X Y X one Y one और दूसरी बिंदु Q X two Y two हो तो दोनों बिंदुओं के बीच की दूरी पी क्यू ये होता है X one minus X two का whole square plus Y one minus Y two का होल स्क्वायर। तो इसी तरीके से ये दो बिंदुओं के बीच की दूरी हम यहाँ पर निकाल रहे हैं और हमें मिल रहा है square root over A square plus B square equal to one. इसे और आगे हल करने के लिए दोनों पक्षों का वर्ग कर देंगे तो आपको मिल जाएगा A square plus B square equal to one. अब समीकरण एक से ए इक्वल टू आप कॉस एक्स लिख सकते हैं तो आपको मिल जाएगा कॉस स्क्वायर एक्स, और बी के स्थान पर आप साइन एक्स लिख सकते हैं तो आपको मिल जाएगा sine square x equal to one. तो cos square x plus sine square x equal to one for all x belongs to R, यह पहली सर्वसमीका है जो कि हमें सिद्ध करना था। अब इस पहली सर्वसमीका का उपयोग करके हम शेष दो सर्वसमिकाओं को सिद्ध करेंगे। तो पहली सर्वसमिका हमें मिली थी cos square x plus sine square x equal to one हमें मिला था।
तो यदि इसमें हम x जो होगा उसे two n minus one into pi by two को छोड़कर की सारी वैल्यू लें, इसका मतलब यदि x not equal to two n minus one into pi by two हो, तब हमें cos x जो होगा वो ज़ीरो के बराबर नहीं मिलेगा, या फिर cos x not equal to zero मिलेगा। तो ये जो समीकरण, इसे हम समीकरण एक का नाम दे देते हैं। तो आगे हम समीकरण एक को cos स्क्वायर x से भाग देंगे तो हमें मिल जाएगा cos square x upon cos square x plus sine square x upon cos square x equal to one upon cos square x। और यहाँ पर है for all x not equal to two n minus one into pi by two. इसे हल करने पर आपको मिलेगा one plus sine theta upon cos theta tan theta होता है, तो इस वजह से ये हो जाएगा tan square x equal to one by cos x होता है सेक एक्स, तो इस तरीके से ये हो गया, ये हो जाएगा sec square x for all x not equal to two n minus one into pi by two. यही हमारा दूसरा सर्वसमीका है जो कि हमें सिद्ध करना था। देखिए cos x को ज़ीरो इसलिए नहीं लिया गया है, जैसे ही हम यहाँ पर हर में अगर कोई राशि ज़ीरो आ जाती है तो वह मान हमें इनफाइनाइट या फिर अनंत या फिर अपरिभाषित मिलता है। तो उस वजह से उन मानों को यदि हम x से हटा दें या x वह मान ना ले जिसके लिए यह फलन अपरिभाषित होगा, तो हमें वह सर्वसमिका मिलेगी, तो वह उन सब सर्वसमिकाओं को संतुष्ट करेगी। अब इसी तरीके से समीकरण एक में यदि x जो होगा वो n पाई के बराबर नहीं होगा तो हमें sin x का मान ज़ीरो नहीं मिलेगा। अतः दोनों पक्षों को साइन स्क्वायर से भाग देने पर समीकरण एक को साइन स्क्वायर से भाग देने पर हमें मिल जाएगा cos square x upon sine square x plus sine square x upon sine square x equal to one upon sine square x for all x not equal to n pi. Cos upon sine ये होता है कॉट, तो यहाँ पर मिलेगा cot square x plus one और ये वन बाई साइन कॉसेक होता है, तो इस तरीके से ये मिल जाएगा cosec square x for all x not equal to n pi. तो ये हमें तीसरी सर्वसमीका मिल गई, वह है cot square x plus one equal to cosec square x for all x not equal to n pi.